Now welcome to the today's session. We'll discuss some of the problems, numerical problems based on center of mass today. तो आज हम लोग numerical practice करने वाले हैं center of mass पर, कुछ क्वेश्चंस करेंगे। पहला क्वेश्चन आसान से शुरू करेंगे, बिल्कुल इजी। पहला क्वेश्चन है, सपोज कि that three masses three masses of three K G, four K G and five K G, ठीक है, तीन के जी, चार के जी और पाँच के जी का तीन मासेस है, are located are located at the corners of equilateral triangle. कहाँ पर है ये? At the corners of equilateral triangle. Equilateral triangle के कोने पे इनको रखा जा रहा है, ठीक है। एंड जिसका साइड दिया हुआ है ऑफ साइड, इक्विलेटरल ट्रायंगल जो साइड है उसका वन मीटर है। ओके, तो बोला जा रहा है आपको कि locate the centre of mass of the system, locate centre of mass of the system, यानी center of mass कहाँ पे होगा इसका, इस सिस्टम का center of mass आपको बताना है। चलिए बनाइए, समय ले लीजिए, एक मिनट बनाइए। ओके, तो इस तरह के क्वेश्चंस में सबसे पहले आपको क्या करना होगा, डायग्राम समझना होगा। मान लीजिए कि एक्स वाई प्लेन में हम लोगों ने जो रखा है वो एक्स वाई प्लेन में इसको सिस्टम को रखा है, ठीक है। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और मान लेते हैं कि ओरिजिन पे एक कोई मास को सपोज कर लीजिए कि एक ओरिजिन पे मास है, जैसे कि थ्री के जी मान लो कि ओरिजिन पे है, और यहाँ से वन मीटर की दूरी पर आपको जो है यहाँ पर एक मास इमेजिन कर लो, और यहाँ से फिर जो है नीचे एक इस तरफ वन मीटर की दूरी पे एक मास इमेजिन कर लो। ओके, नाम दे दो इसको ओ ए एंड बी, ठीक। ओके, तो यहाँ पे हम लोग का तीन के जी हो गया, यहाँ पे मान लेते हैं फोर के जी, यहाँ पे फाइव के जी। इससे फ़ायदा क्या होने वाला है, ये आपको वन मीटर पता चल गया है, ये भी आपको कितना है वन मीटर है, ये भी जानकारी में है आपको, ठीक है। ओके, ये डन। अब क्या है कि जो इसमें हम लोग सपोज कर लेते हैं कि एक्स वाई जो है वो कोऑर्डिनेट है center of mass का। लेट कर लीजिए कि let X Y be coordinate of centre of mass, centre of mass का कोऑर्डिनेट मान लेते हैं एक्स वाई है। ओके, तो अब पहले हम लोग क्या निकालेंगे, ये फॉर्मूला लगाएंगे कि x जो है फॉर्मूला लगाते हो M one X one plus M two X two है ना, तीन मास है ना, तो M three X three upon M one plus M two plus M three, यही फॉर्मूला होता है center of mass का। तो फर्स्ट वाला जो मास है एम वन मान लो इसको, ठीक है, इसको एम वन मान लो, इसको एम टू मान लो, इसको एम थ्री मान लो, कुछ ना कुछ तो मानेंगे। अब ये हम लोग का एक्स निकल जाएगा। देखो एम वन के साथ थ्री के जी कहाँ पे है, जीरो पे है, एक्स कोऑर्डिनेट बताओ उसका क्या है, जीरो। एम टू कहाँ पे है, एम टू आपका है कितना, फाइव के जी, कहाँ पे है, एम टू का अगर हम बात करें तो एम टू जो है कितनी दूरी पर है भाई, it is okay. एक चीज़ यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जो हम लोग एम टू का दूरी लेंगे वो कितना दूरी पर लेंगे, तो यहाँ पे कितना है फाइव का वन है, ठीक ना, फाइव के लिए वन हो गया। और फोर के लिए कितना लिखोगे, तो फोर का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है ये ध्यान दो, तो एक्स कोऑर्डिनेट इसका यहाँ बीचों बीच पड़ेगा तो ये निकलेगा हाफ, जीरो पॉइंट फाइव है ना, एक पूरा ये टोटल वन है तो इसका ये वैल्यू कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव यहाँ मल्टीप्लाई हो गया, नीचे डिवाइड में सब मास को जोड़ दो, three plus four plus five, ठीक है। तो x कितना आ जाएगा, ऊपर में ये जीरो हो गया, ये हो गया सिक्स, ये हो गया टू, एट हो गया ऊपर में, और नीचे में हो गया नाइन एंड थ्री ट्वेल्व, तो एट बाई ट्वेल्व, सही जा रहे हैं ना, एट बाई ट्वेल्व, और ये आ गया आपको एट बाई ट्वेल्व, आंसर कितना हो जाएगा, इसको आप फ्रैक्शन में कर सकते हो टू बाई थ्री, तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स के अबाउट आ जाएगा। इतना मीटर इसका एक्स एक्सिस पे होगा, ठीक है, एक्स एक्सिस पे कितना मीटर पे होगा centre of mass, zero point six six. Y के लिए निकालना होगा तो ठीक इसी तरह से निकालेंगे वाई के लिए भी। वाई के लिए क्या करेंगे, M one Y one plus M two Y two M three Y three. जिन लोगों ने अभी तक नहीं निकाला है, एक बार भी प्रैक्टिस नहीं किया है, अभी इसको पॉज करके वीडियो इसको बनाओ, वाई वाला खुद से निकालो, ठीक है। और नीचे में फिर से M one plus M two plus M three. चलो वाई वाला बना के दिखाओ सब लोग। ओके, सो आपका जो आंसर है देखिए मिलाइएगा, मैं आपको बना के दिखाता हूँ। एक्चुअली था हमारा फिगर ऐसा है ना, यहाँ था थ्री, यहाँ था फोर, यहाँ था फाइव, तो हमें चाहिए इसका वाई एक्सिस, ठीक है। थ्री वाले का वाई एक्सिस क्या है, इसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, इसका भी वाई कोऑर्डिनेट, इसका भी वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, तो इसका वाई कोऑर्डिनेट कितना है, ये वैल्यू हमें पता नहीं है, ये हाइट कितना है ये पता तो नहीं है। तो इस हाइट को पता करने के लिए क्या करना होगा, ये हमारा हाफ है और ये वन है, तो पाइथागोरस थ्योरम से निकालेंगे, ठीक है। तो ये पाइथागोरस थ्योरम से निकालो तो root under one square minus one by four, यानी one minus one by four का रूट, यानी कि हो गया थ्री बाई फोर का रूट, यानी रूट थ्री बाई टू। ये y इसका जो है निकल गया किसका, फोर वाले का y है कितना, रूट थ्री बाई टू। तो y का वैल्यू निकालिएगा, centre of mass का जो y आएगा वो कितना आएगा, एम वन यानी थ्री इंटू जीरो, ठीक है, four into three root three by two plus five into zero, और नीचे में टोटल सम को ऐड कर दीजिए सारे मास को, सारे मास को ऐड कर दिया, ऊपर तो सब जीरो हो गया तो आपका बच गया क्या टू रूट थ्री, और नीचे में आपको five plus four nine, nine plus three twelve, तो हो गया रूट थ्री अपॉन सिक्स। ये कैंसिल हुआ तो रूट थ्री अपॉन सिक्स हो गया। या आप इसे कह सकते हो, अगर आप इसको डिवाइड मल्टीप्लाई ये सब कर लोगे तो आपका जो आंसर आएगा कितना आएगा देख लो, रूट थ्री का वैल्यू कितना होता है one point seven three two है ना। आप एक बार रूट थ्री का वैल्यू याद रखना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि ये ज़रूरत पड़ जाता है कभी कभी। तो one point seven three two तो रूट थ्री का वैल्यू हो गया अपॉन सिक्स। ओके, तो ये डिवाइड कर दीजिए आप सिक्स से, डिवाइड कर दिया सिक्स से, कितना आ गया जीरो पॉइंट टू एट के आसपास या टू नाइन कर सकते हो। ये हो गया वाई एक्सिस पे इसका centre of mass. Okay done. Okay, so the next question is from N C E R T text book. N C E R T की ये क्वेश्चन है, राइट, बहुत आसान तो नहीं कह सकते लेकिन थोड़ा दिमाग लगाओगे तो बन जाएगा। Find the centre of mass of uniform L shaped lamina. ये एल शेप्ड लेमिना आपको दिखाई दे रहा है, एल लिखा हुआ जैसा है ना, एल शेप्ड लेमिना, जो कि आपके लिए थिन फ्लैट प्लेट है with dimension shown in figure. Figure में डायमेंशन ऑलरेडी दिया हुआ है। ये पॉइंट एफ है, ये पॉइंट ई है, ये पॉइंट बी है, ये डी है, सबके कोऑर्डिनेट्स ब्रैकेट में दे रखे हैं। ये पॉइंट ए है। You have to find the mass of sorry find to centre of mass ही करना है। Also given is that mass of the lamina, entire lamina is three K G. पूरा लेमिना का जो मास है वो तीन के जी है। तो अब क्वेश्चन ट्राई कीजिए आप लोग, बनाइए। Okay, so this is a very good question, tricky question, करना कुछ नहीं था, आसान है बिल्कुल। देखो क्या करोगे इसमें, पहला तो आप क्या करो, इस तरह के जो फिगर है उसको आप पहले मास तो ले लो ना, M one X one M two X two, ये सब जो फॉर्मूला है लगाओगे किसमें, मास किसको किसको लोगे। तो ये आपको एक मास में बांट दो, तीन मास में देखो ये बढ़ जाएगा, तीन भाग में ये बढ़ जाएगा। और क्वेश्चन आपको ये हिंट दे रखा है कि तीन केजी का है और यूनिफॉर्म आपका है, तो यानी कि जो मास है वो सब में क्या है बांटा हुआ, अगर यूनिफॉर्म है इसका मतलब क्या है कि डिस्ट्रीब्यूशन इसका बहुत हद तक यूनिफॉर्म होगा। तो अगर हम बात करें एक छोटा इस स्क्वायर की, तो ये स्क्वायर हो गया वन के जी, ये वाला स्क्वायर हो गया वन के जी और ये वाला स्क्वायर हो गया वन के जी। तो इस एल शेपेड को, इस एल शेपेड लेमिना को हम लोग तीन स्क्वायर में बांट सकते हैं, तीन स्क्वायर में बांट सकते हैं, है ना। एक ये स्क्वायर हो गया, एक दो, और ये इसको थोड़ा सा हम लोग स्क्वायर के फॉर्म में दिखा देते हैं, थोड़ा रुक जाओ, ये स्क्वायर के फॉर्म में हम इसको बनाते हैं पहले, ठीक। तो अब ये हम लोग का स्क्वायर भी बन गया। तो ये तीन तरह के स्क्वायर में बन सकता है कि नहीं, क्लियर है? ये तीन स्क्वायर में बदल गया। अब ये समझो कि हम फिर center of mass निकालना चाह रहे हैं पूरे एल शेप्ड लेमिना का, तो हमें इस तीनों का पहले center of mass का पोजीशन जानना होगा, तब तो हमें एम वन एक्स वन करेंगे, एम वन एक्स वन या एम टू एक्स टू जो भी कर रहे हैं फॉर्मूला लगाएंगे। तो इसका center of mass तो आपको पता है कि स्क्वायर का center of mass कहाँ होता है, उसके इंटरसेक्शन, डायगोनल के इंटरसेक्शन पॉइंट पे, यानी कि जो मैं ब्लू रंग से उसे दिखा रहा हूँ वही उसका इंटरसेक्शन का पॉइंट होगा, होगा कि नहीं, बीचों बीच होगा कि नहीं होगा। तो अब ये समझ लो कि ये जो दूरी है, ये दूरी कितना है, वन है, ये दूरी वन है कि नहीं, तभी तो ये वन दिया हुआ, वन एंड टू। इसका कहने का मतलब क्या है कि ये वन यहाँ से यहाँ तक वन है, तो अगर ये वन है तो ये बताओ कि ये जो मैंने डॉट दिखाया है ये यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, ये होगा हाफ, ये कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। और अगर ओरिजिन से इसका एक्स एक्सिस लें कि एक्स एक्सिस यहाँ से ओरिजिन से कितना है इसका, तो यहाँ से ये ओरिजिन से कितना है, ये ओरिजिन से ये डिस्टेंस अगर हमें बताना होगा तो कितना होगा, ओरिजिन से अगर डिस्टेंस बताना होगा तो कितना होगा, टोटल है कितना, ये टोटल है टू, क्योंकि ये टू दिया हुआ है, ओके। और ये हाफ होगा कि नहीं, क्योंकि ये टोटल वन है तो ये पॉइंट तो हाफ हो गया, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई, ये हो गई हाफ। तो ये टोटल टू में से अगर हाफ माइनस करते हो तो कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू होगा कि नहीं, यानी ये जो डिस्टेंस हम लोग देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ये थ्री बाई टू है, राइट। इसी तरह से ये हम लोग को पता चल गया ये हाफ है लंबा में, और इधर भी एक्स एक्सिस से कितना दूरी पर होगा ये, ये भी होगा हाफ। तो ये कितना दूरी पर होगा उसका भी निकालो, ये वाला कितना पॉइंट दूर पर है, ये ब्लू वाला। तो ये देखो यहाँ से टोटल अगर दूरी लोगे तो टू है, और ये अगर हम लोग देख रहे हैं ये कितना है तो ये वन है, तो इसका हाफ यानी कि फिर से ये भी थ्री बाई टू होगा। और यहाँ इसका हाइट ऑलरेडी आपको पता है कि ये वन बाई टू है, ठीक है। तो नाम दे देते हैं, सपोज इसको नाम दे दिया सी वन, इसको दे दिया सी टू, इसको दे दिया सी थ्री। तो सी वन का कोऑर्डिनेट क्या लिखोगे, सी वन का एक्स एक्सिस बताओ, सी वन का एक्स एक्सिस हो जाएगा हाफ और वाई एक्सिस हो जाएगा three by two. C two का क्या लिखेंगे, सी टू का यानी इसका सी टू का क्या लिखेंगे, सी टू का दोनों ही हाफ होगा, एक्स एक्सिस से भी इसका दूरी हाफ है और वाई एक्सिस से भी दूरी इसका हाफ है। सी थ्री का क्या हो जाएगा, सी थ्री का एक्स वाई एक्सिस से कितने दूर पर है ये थ्री बाई टू, तो इसका हो जाएगा three by two and one by two. तो इस तरह से हम लोगों ने तीनों को पहले तो स्क्वायर में चेंज कर लिया, ये पहला स्टेप था। दूसरा स्टेप तीनों के स्क्वायर का center of mass का कोऑर्डिनेट निकाल लिया। अगला क्या कंडीशन है कि अब ये मास सभी जितने हैं जिसका जिसका आप सेंटर मास निकाले हैं सभी वन के जी के हैं, तो फिर हम लोग एक्स निकालेंगे center of mass जो पूरा लेमिना का होगा उसको ऐसे करेंगे कि एक्स निकालेंगे फिर वाई निकालेंगे।
चलो मैं आगे करके दिखा देता हूँ आपको। ओके, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो सी वन का कोऑर्डिनेट था हाफ थ्री बाई टू, है ना, ये आपको कुछ नहीं है, ये अभी हटा दीजिए, इसको लिख ही देते हैं ठीक से हम, थ्री बाई टू है ये, ठीक है, सिंपली। और सी टू का कोऑर्डिनेट क्या था बालक, half and half. C three का कोऑर्डिनेट क्या था, three by two and half. Okay, अब हमें निकालना है मान लो एक्स, center of mass का, तो फिर वही है M one X one plus M two X two plus M three X three upon M one plus M two plus M three. कुछ नहीं है, वैल्यू आपको रखना है M one M two M three सब वन है, तो वन इंटू एक्स वन कितना है वन बाई टू, फिर one into one by two, फिर one into three by two, done. और नीचे कितना हो गया one plus one plus one यानी थ्री, तो हाफ ऊपर में मल्टीप्लाई प्लस हाफ यानी कि one one and three by two, one and three by two by three, तो it will be five by two और सिक्स, फाइव बाई सिक्स है कि नहीं। फिर वाई निकालो center of mass, इसी तरह से एम वन वाई वन, मैं आपके लिए लिख दे रहा हूँ समझने के लिए, लेकिन इतना बार बार आपको एग्जाम में लिखने का, अगर कंपटीशन में बैठे हो तो नहीं लिखना है, ठीक है, इतना सब कुछ तो वहाँ देखने नहीं आ रहा आपको। सिंपली आंसर फाइंड आउट कीजिए और पुट कीजिए, ऑप्शन निकल जाइए बाहर। One into three by two, फिर से one into one by two, फिर से वन इंटू, यहाँ प्लस का sign, one into one by two, again नीचे में one plus one plus three, आएगा आंसर सेम आएगा कि नहीं, सब कुछ वही आएगा बालक। तो फाइव बाई सिक्स, तो ये हमारा center of mass जो होगा बालक वो कहाँ पे होगा, आपका कोऑर्डिनेट निकल गया five by six, five by six. तो यही फाइंड करना था आंसर। देखो अगर ये ऑप्शन में है तो टिक लगाओ, आगे बढ़ो। Okay, moving to the next question. This type of questions are also being seen regularly in the competitive examinations. Here we have a circular plate of uniform thickness, that is diameter of fifty-six centimeter. A uniform, again a circular portion of that diameter forty-two centimeter is removed from one edge of the plate. Right? What you need to find is the center of mass of the remaining portion. Find कीजिए। Okay, so in this type of question there is a one golden point, जिसे अगर आपको अप्लाई करना आ गया तो आप आसानी से क्वेश्चन को बना सकते हो। That golden point is, मैं मैं लिख के बता देता हूँ इसे कि algebraic sum, the algebraic sum of the moment of masses, जो भी मोमेंट ऑफ मासेस होगा, मोमेंट ऑफ मासेस किसको बोल रहे हैं, जो हम लोग लिखते हैं ना M one X one M two X two, तो ये सब इंडिविजुअली क्या है, ऐसे में ये सब क्या है, एम वन एक्स वन क्या है, एम टू एक्स टू क्या है, ये सब मोमेंट ऑफ मासेस है। तो जब आपका algebraic sum of the moment of masses जो होता है ना ऑफ वेरियस पार्टिकल्स, जितने भी अलग अलग पार्टिकल्स होते हैं वेरियस पार्टिकल्स, Of a system, of a system, okay, about the center of mass, about its center of mass, center of mass के अबाउट, याद रखिएगा centre of mass के अबाउट मैं बोल रहा हूँ, वो जीरो होता है। centre of mass के अबाउट अगर निकालोगे, उसका अलजेब्रिक सम करोगे ना, तो वो जीरो होगा बालक। अगर ये जीरो होता है तो यहाँ से हमें एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मिल गया। मतलब क्या है कि देखो इस फिगर को अगर बनाने जाओगे ना तो नेक्स्ट पेज में बना के दिखाता हूँ, यहाँ गड़बड़ हो रहा है, चलो नेक्स्ट पेज में मैं फिगर बना के दिखा देता हूँ। तो अगर यहाँ पे फिगर बनाओगे इसका, तो सबसे पहला एक सेल होगा, है ना, उसके अंदर ये देखो ये बड़ा वाला स्फीयर, इसका centre of mass माना मैंने यहाँ पे है। कितना दूरी है centre of mass इसका, डायमीटर था इसका फिफ्टी सिक्स ना, शायद मुझे देखना चाहिए एक बार, फिफ्टी सिक्स, ओके। और इसका रेडियस तब कितना हो जाएगा, हाफ करोगे तो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट इसका रेडियस हो गया, सेंटीमीटर ही रखो है ना, ट्वेंटी एट। इसमें से थोड़ा सा कट करके निकाल लिया गया है, कॉर्नर से कट करके निकाल लिया गया है, यही बोला गया है। तो कितना निकाला गया है पहले वो बताओ। तो इक्कीस सेंटीमीटर का स्फीयर बाहर से कट करके निकाल लिया गया। तो देखो इक्कीस सेंटीमीटर का मैं कट करके निकाल ले रहा हूँ, ये मैंने इक्कीस सेंटीमीटर का यहाँ से सटा करके, है ना, ये पूरा यहाँ पे टच किया हुआ रहेगा, ये इक्कीस सेंटीमीटर का ये जो है मैंने निकाल लिया स्पेस। इक्कीस सेंटीमीटर यानी कि यहाँ से यहाँ तक का दूरी इक्कीस सेंटीमीटर है, ठीक है, okay, twenty one centimetre. Wait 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 wait, नहीं इसी का सेंटर तो नहीं होगा ना, ये सेंटर तो कोलैप्स नहीं करेगा, ये नहीं होगा यहाँ पे, इसको थोड़ा सा इसका सेंटर अलग होगा, ये सेंटर इसका है मान लो, तो यहाँ तक ही इक्कीस होगा, ये सेंटर इसका मान लो, है ना, उसका सेंटर इसका सेंटर तो अलग अलग होगा ना बालक, तो ये सेंटर इसका यहाँ पे था जो वो तो है ही, चलो इसको ओ नाम दे दो, इसको ओ वन दे दो।
फिर यही वाला
अब जो हमारा बच गया ये स्पेस बच गया, बस इतना ही स्पेस बच गया, जो कलर किया मैंने वही बच गया, बाकी तो निकल गया स्पेस। अब इसका कहाँ पे होगा centre of mass, तो कुछ हद तक समझो कि centre of mass आपको पता है जिधर बॉडी होता है उधर शिफ्ट होता है, तो पहले यहाँ था, अब जिधर बॉडी का ज़्यादा मास है उधर शिफ्ट होगा, मतलब कि centre of mass कुछ इधर शिफ्ट हो जाएगा कि नहीं। तो मान लेते हैं नया centre of mass, हम लोग अभी इसको मार्क कर देते हैं ग्रीन पेन से, यहाँ पे कहीं ना कहीं होगा, इसको नाम दे दो ओ टू, ओ टू नाम दे दिया।
हम बोल
अब यही ओ टू का हमको पता करना है कितना है, यही ओ टू हमें फाइंड आउट करना है centre of mass नए वाले का कितना होगा। तो पहले तो आपको
ये
जो आपका बड़ा स्फीयर था उसका मास निकाल लो, मास ऑफ मैं यहाँ लिख देता हूँ ब्लू स्फीयर, ठीक है, मेरा कलर है इसीलिए मैंने ब्लू स्फीयर लिख दिया।
दूसरा बात
तो मास कैसे निकालते हैं बालक, याद करो मास कैसे निकलेगा। मानेंगे कि हम लोग पर यूनिट मास मान लो, लेट पहले आपको यही करना चाहिए था, शुरू में ही लिखना चाहिए था, यहीं पे लिख देते हैं let mass per unit area, per unit area पे मास मान लेते हैं एम, ठीक, पर यूनिट एरिया का मास एम मान लिए। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि ब्लू वाले का एरिया निकालो, एरिया कितना होगा पाई आर स्क्वायर यानी ट्वेंटी एट का स्क्वायर, इसको एम से मल्टीप्लाई कर दो, मास निकल गया बड़े वाले का, है ना, बड़े वाले का। फिर यहाँ पे mass of red, mass of red sphere निकल जाएगा कि नहीं, रेड सर्कल या स्फीयर नहीं बोलो या सर्कल बोलो, ठीक है, स्फीयर बोलोगे तो वॉल्यूम लेना पड़ जाएगा, सर्कल बोलो बालक, सर्कल, ठीक है, सर्कल। तो रेड सर्कल का कितना, फिर से इसका एरिया इक्कीस का स्क्वायर इंटू इसके मास पर यूनिट एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया। रिमेनिंग मास कितना है, यहाँ पे आप रिमेनिंग मास निकालना अगर है तो ये जो मैंने शेड किया है वो बता रहा हूँ, रिमेनिंग मास मतलब शेडेड पोर्शन, तो माइनस होगा twenty eight square m minus pi twenty one square m, common क्या आ जाएगा pi m common, twenty eight square अंदर, ट्वेंटी वन स्क्वायर अंदर, ट्वेंटी वन स्क्वायर अंदर, गलती छुपाने के लिए मैंने ब्रैकेट दे दिया है ना, माइनस, ठीक है। अब इसको यहाँ पे सॉल्व कर लो, ट्वेंटी एट का स्क्वायर करोगे, ट्वेंटी वन का स्क्वायर करोगे, माइनस करोगे तो आएगा three forty three pi m, इतना आ गया, रिमेनिंग मास आ गया। अब ये सुन लो, जो फॉर्म पीछे मैंने आपको स्टार पॉइंट बताया उसका फायदा सुनो। यहाँ पे जो पॉइंट मैंने यहाँ लिखा ना कि अलजेब्रिक सम जो होता है किसी भी मासेस का, मोमेंट ऑफ मासेस का, centre of mass के अबाउट जो अलजेब्रिक सम होगा वो जीरो होगा। इसका यूज यहाँ करने वाले हैं, ध्यान दो कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास दो मास हम लोग ले लेंगे, एक ये मास हम लोग इसको ले रहे हैं एम टू, ठीक, सॉरी एम टू इसको ले लो, जो बच गया उसी को लेना होता है, शेडेड मास जो हमारा बच गया वो। अब पहले क्या था, पहले एम वन है ना, या कुछ भी एम वन, जैसे देखो इसमें तीन तरह का मास ले सकते हो ना, एक बार रेड वाले का, एक बार ब्लू वाले का, एक बार बचा हुआ का, तीन है ऑप्शन आपके पास। तो हम लोग किसको किसको लेते हैं, देखो यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं एम टू, इसको ले लेते हैं शेडेड वाले का, क्योंकि हमें इसका center of mass चाहिए ही चाहिए, शेडेड वाले का चाहिए तो इसको तो इंक्लूड करेंगे ही बालक। और किसका ऑलरेडी आपको पता है तो उसमें से कोई एक ले लो, तो जिसका पता है उसमें से कोई एक ले लो, है ना। जैसे कि हम लोग मान लो आ, इसका ले लेते हैं, ठीक है, जो रिमूव किया उसका ले लो, ये रेड वाला रिमूव किया एम वन। तो अब हमें centre of mass के अबाउट इसको निकालो, M one into centre of mass के अबाउट इसका क्या है मोमेंट। तो centre of mass से, ये centre of mass था इसका, शुरू कहाँ था, ओ पे ना था, तो ओ से ये दूरी कितना है, ओ से ये दूरी कितना है, कितना है, ओ ओ और ओ वन के बीच का गैप को आप कितना बोलोगे, ये टोटल आपका यहाँ से यहाँ तक का दूरी ट्वेंटी एट हुआ ना, और ये आप ट्वेंटी वन लिए हो तो ये दूरी कितना होगा, ये दूरी ये twenty eight minus twenty one seven होगा कि नहीं। तो इसी तरह centre of mass moment लिया जाता है। सेंटर ऑफ जो मोमेंट ऑफ, मैंने आपको बोला moment of mass about centre, वो कैसे लेंगे, उसका मास और centre of mass से कितना दूरी पर है वो बताना उसका centre of mass का, ठीक है। फिर एम टू, एम टू और दूरी कितना लेंगे, एम टू का जो centre of mass था वो ओ टू था, कितना दूरी है ये दूरी आपको पता नहीं है, तो नाम लिख दो इसको, नाम लिख दो ओ ओ टू। अब यहाँ देखो कितना आसान हो गया, सॉल्व करोगे तुरंत आ जाएगा। देखो मैं सॉल्व करके नेक्स्ट पेज में दिखा रहा हूँ। एम वन इंटू सेवन और एम टू इंटू कितना आया था ओ ओ टू, ठीक है। एम वन कितना था, एम वन कितना है पीछे देखो, एम वन, एम वन मतलब जो हमें ये वाला ना, कितना हो गया ये twenty one square into pi, twenty one square into pi into m into seven. M two कितना है, एम टू कितना था देख लो, एम टू कितना था आपका, एम टू था three forty three pi m, M two था three forty three pi m. यहाँ पे हमें यही निकालना है O O two, O O two कितना आ जाएगा अब ट्वेंटी वन का square pi m by three forty three pi m आ गया। सॉल्व कर लो, है ना, इसको सॉल्व कर लो तो four forty one pi m, नीचे आ गया three forty three pi m, pi m pi m cancel, ये आ जाएगा आपको। अच्छा ये मल्टीप्लाई करना तो सेवन रह गया ना, सेवन यहाँ मल्टीप्लाई किया, ऊपर में भी सेवन, ओके। तो इसको सॉल्व कर लोगे तो नाइन आ जाएगा, नाइन सेंटीमीटर, यानी हमें ओ ओ टू पता चल गया। यानी centre of mass जो होगा ना, अब पहले अगर ओ पे था तो जो है शिफ्ट होकर के नाइन सेंटीमीटर चला जाएगा, अगर आप इधर से कट किए हो तो, इधर से अगर कट किए हो तो ये centre of mass twenty eight पर था ना पहले, ये ट्वेंटी एट पे था, यहाँ से यहाँ ट्वेंटी एट था, तो ये नाइन सेंटीमीटर इधर शिफ्ट हो गया, मतलब ट्वेंटी एट माइनस नाइन करते हो तो नाइनटीन हो गया, तो यानी यहाँ पे हो गया नाइनटीन की दूरी पर हो गया, ठीक है। सरफेस से कितना दूरी पर हो गया नाइनटीन। ऐसे निकालते हैं बालक, बिल्कुल क्लियर है, समझ आ गया। ओके, तो अच्छा डिस्कशन हो चुका है, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट भी हमने डिस्कस कर लिए हैं, और भी क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको academic tutor चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बालक सब्सक्राइब कर नहीं रहे हो आप लोग तो सब्सक्राइब करो यार, एक तो बनता है सब्सक्राइब आपकी तरफ से।
क्योंकि इतना मेहनत करके ये वीडियोज़ लाया जा रहा है आप तक, तो सब्सक्राइब कर लिया करो, बेल आइकन प्रेस कर लिया करो, क्योंकि अच्छे अच्छे नोटिफिकेशंस भी टाइमली आपको दे दिए जाते हैं चैनल के थ्रू। नोट्स अगर पाना है तो टेलीग्राम पे अवेलेबल है, टेलीग्राम का लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जाके टेलीग्राम में से नोट्स आप जाके तुरंत फाइंड आउट कर सकते हो, पढ़ाया हुआ नोट्स। अगर जैसे आज सपोज that का नोट्स आज का फाइंड करना है तो सेवनटीन ऑफ जून वहाँ लिखोगे तो आज का नोट्स आपको मिल जाएगा, डेट वाइज नोट्स वहाँ अवेलेबल है। ठीक है, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।